इसमें लाह रह्मान रुर्हीम अस्सलाम अलेकुम स्टूरेंट्स न्यू इसलामिया पॉब्लिक स्कूल और कोलिज चार सथा आज मेरा दूसरा ओंलाइन लेक्टर नाइन लेक्टर अन्पेजिक्स जनल साइन्स वन पार क्लास फिफ शेकंड समेस्टर चेप्टर नंबर 3 लाइट आज मेरा दूसरा ओंलाइन लेक्टर है चेप्टर नंबर 3 लाइट से ओके स्टूरेंट्स लेक्टर नंबर 2 है जो बुक पैज नंबर 79 पे आप देख भी सकते हैं आज का टॉपिक है रिक्टिलिनियर प्रोपिगेशन आफ लाइट रिक्टिलिनियर प्रोपिगेशन आफ लाइट का मतलब क्या है मीनिंग मैं आप देखें रिक्टिलिनियर प्रोपिगेशन आफ लाइट मीन देट लाइट ट्रेवल एन अस्ट्रेट लाइट इसका मतलब है कि लाइट जो है रोशनी जो है वो हमेशा स्ट्रेट लाइट में ट्रेवल करती है सपर करती है यानि स्ट्रेट इस्ट्रेट लाइट लाइट ट्रेवल इसकार्ड एरे और हर एक स्ट्रेट लाइट ट्रेवल करती है उसको रेखेती है अब इस बात को हमने Experimentally show करना है Experiment में आपको चाहिए Material needed Three rectangular pieces of cardboard Two with hole and one without hole और एक torch चाहिए आपको Procedure क्या आपने क्या करना है Place the cards in a straight line जो cards है त्री cards है आपने इसको straight line में रखना है The cards with the hole plays at the end which act like a screen The card without the hole जो card है जिसमें hole नहीं है वो screen का का काम करेगा और इसको आपने बिलकुल end में रखना है अचा मैं आपको ये Experimentally दिखाओंगा अब ये हमारे साथ Three rectangular cards है आप देख सकते हैं कि two cards में hole है जो बिलकुल एक दूसरे के पीचे लगे हुए है और जो third one है इसमें hole नहीं है और ये screen का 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 करेगा अब आप देखे मैंने एक torch लिया आप इसको on करके देख भी सकते हैं अचा मैंने टार्ट को दूसरे end पे रखका जो hole है पास वन तो उसके सामने बिलकुल रखका तो आप देख सकते हैं कि जो screen है उसे पे आपको light नज़र आएगा अचा अब मैं पहले वाले cards को तोड़ा move कर देता हूँ आप दूसरा card भी move कर सकते हैं जो hole है इसको एक दूसरे के जो सामने पते पहले आप इसको एक दूसरे के अलग करें अब आप देखें कि light screen पर जाता है कि नहीं आप देख सकते हैं कि light अब screen पर नहीं पहुंच रहा है तो इसका मतलब है that light travel in a straight line ये बात हमने experimentally show किया कि light जो है ये straight line में सबर करती है हमारा दूसरा topic है shadows shadows इसको हम सायब कहते है how shadow is permitted ये साया किस तरह बनती है shadow are permitted because light traveling in a straight line is prevented from reaching its destination अच्छा जो अगर आप light की पात में कोई effect object रख दें तो पिर साया बन जाती है जिसारा आप example में देख सकते हैं कि एक candle है जो इसके सामने एक effect object ये बाल रखका हुआ है और इसका जो है shadow इसके पीचे आप देख सकते हैं तो ये बाल जो है ये क्या चीज़ है ये effect object है और जो light rays है वो बिलकुल straight आ रही है आप देख सकते हैं तो इसे बाल पर पड़ रही है लेकिन effect है तो बैक से तो light पास ही नहीं होता तो इसका जो shadow है ये इसके बिलकुल back में बन जाती है तो इस तरह हम कैक सकते हैं कि when we place in a pack object in a path of light the shadow is formed Okay students, I hope you will enjoy this lecture and also read your book with this lecture Inshallah, there will be no query in this lecture Okay, thank you, wadaafis